अगर आप इग्नो के स्टुडेंट है तो आपके लिए ये वीडियो बहुत यूजफुल होने वाली है क्योंकि आज हम इस वीडियो में बताएंगे कि आप एक सिंगल पोर्टल के उपर अपनी इग्नो से लेटेंट सारी इंफरमेशन चेक कर सकते हो और वह बहुत असानी से टो चली स्टाट करते हैं वीडियो को सबसे पहले आपको क्या करना है सबसे पहले आपको अपने फोन में गूगल को ऐपन कर ले नहीं और उसके अंदर आपको टैब करना है इग्नो एडिमिय्शन स्टेटव यह आप ऐकरेंगे और इसथे क्लिक करेंगे तो आपके पास खुलेगा यह पोर्टल इसके अंदर आपको क्या करना है इसके अंदर आपको सबसे पहले आपका इन्वर्मेंट नमर फिल करना है दैन आपका जो प्रोग्राम कोड है आप क्या कर रहे हो आप बीकुम कर रहे हो आप कर रहे हो वह जो आपका कोड होता है वह आपको फिल कर देना यह सारे डिटैस करने के बाद आपको समीट कर देना है कि जब आप सबमीट करूगे तो आपके सामने यह पॉल जाएगा इसमें आप बताया हुआ है अपका जो यहां पर दिखाया हुआइज और आपका जो दिटेंशन स्टेटस है वह यहाँ पर इमेल और मोबाइल आईडी सारी जो इनफरमेशन है वो यहां पर आपको मिल जाएगी ठीक है अब हमें क्या करना है हमें तो अलग-अलग इनफरमेशन से लेटेड चेक करना है तो उसके लिए आपको क्या करना है उसके लिए आपको इसको स्क्रोल डाउन करना है ऐसे आपको इस साइड इस कोर्णर में आ जाना है यहाँ पर आपको मिलेगी रिजल्ट्स के नीचे सारी जो अलग-लग साइट्स हैं उनके लिंक यहाँ पर आप सबसे पहले देखिए क्या है यहाँ पर ग्रेड कार्ड टार्मेंड रिजल्ट्स टडी मैटेरियल डाउनलोड होल टिकेट टार्मेंड इक्जाम फों स्टेटर्स जो सारी इन्फोर्मेशन है आपकी आपकी इगनोसे डिट्रीड वह यहाँ पर सिंगल पोर्टल के उपर यह इडिमिशन स्टेटस के उपर यह आपको मिल जाएगी तो अगर आपको अपने ग्रेड कार्ड के मार्क्स चेक करने हैं त तो वो Grade Card के ऊपर मिलेगा, आपके Assignments चेक हो गी हैं, तो यहाँ पर आपके Assignments के Marks हैं, अगर आपके Lab वगेरा से रिलेटीड आक्टिवीटी है तो उनके Marks में ही यहाँ पर Mention मिलेंगे और अगर अगर प्रक्टिकल वगेरा है तो वो भी, यहाँ पर आपके जो Exam है, उनका एक्जाम का जो रिजल्ट है एक्जाम के मार्क्स है आपके हर सब्जेक्ट के अलग-अलग यहां पे मैंशन मिलेंगी ठीक है अब अगर आपको और इन्फरमेशन जैसे आपको स्टडी में टील का स्टेटस चेक करना है तो वह भी यहां से चेक कर सकते हैं रिजल्ट से इनकी डेट भी मैंशन मिलेगी कि कब तक हुए है और कब तक बाकी जो है वो भी जो रिमेनिंग जाते हैं वो कब तक हो जाएंगी ठीक है इस सारी डेटेल्स इसके अंदर होती है आपको असाइन्मेंट्स यहां पर अपडेट हो गई है तो आपको पतना चल जाएगा कि आ करने बास लेकां पर इक्षाम फॉर्म स्टेटस चेकर ना होता है लेकिन अगर आपने अच्छी से अच्छी से सब्मिट नहीं हो यह इंक तो वहां पर अलग स्टेटस चो करेगा अगर आपने सब्सक्राइब तो अलग करेगा हम आपको दोनों दिखाएंगे अब यह अगर आपने अच्छे से भर रका है तो आपकी क्या डिटेल स्पोर्म शो हो जाएगा तो यह देखिए आपको आपने जो स्टेटी पॉर्म का वह जाएगा आपका जो इक्जाम फॉर्म हैं वह कैसे किया online किया है आपने जो city center code है वो क्या select किया है इस सारी details जो हो जाएंगी आपर आपका जो course code है आपने क्यों कोण से subject के बरे हैं या आपने जो किस date को submit किया है फोम सारी details यहाँ पर mention मिलेंगी अब यहाँ पर और भी कुछ services के link दिये हुए होते हैं जैसे student grievance आपको कोई complain करनी है उसे related या student जो mobile app है वो उसको डिरेक्ट लिंक होता है रिवालेशन से related आपको कुछ चेक करना है आपका या रिजिस्टेंशन से related information चेक करनी है वो सारे करना है स्टुडेंट को तो आपको यहां से डावन्लोड कर सकते हैं असानी से यहाँ पर डिरेक्ट लिंक दिया होता है तो आपको अलग से सर्च करने की जुनिया यहां पर ही सारे लिंक होते हैं सिर्फ आपका admission status open करना यहां पर जो assignments paper है, assignments है, वो भी आप असानी से डाउनलोड कर सकते हैं, यहां पर और भी जो आपने address change करवाना है, या जो भी format वगरा है, वो जो सारी चीज़े हैं, उससे related जो information है, मतलब एक notice, वो सारी चीज़े आप यहां से असानी से आप डाउनलोड कर सकते हैं, चेक कर सक हैं, तो I hope कि आपको यह वीडियो अच्छा लगाऊगा, informative लगाऊगा, क्योंकि आप आपकी जो problem होती है, बार-बार में कोई भी चीज़े लेटरी चेक करने के इसके लिए जो आपको प्रोब्लम आती हो, उसके लिए एक solution मिलाऊगा आपको, ठीक है, अगर और भी आपकी जो कोई भी प्रोब्लम है, इगनों से रिलेटरीड आप कमेंट सक्षेन में बता सकते हैं, ठीक है, फिर मिलते हैं अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए, बाई